हे गाईस, वेलकम टू एकजाम सिक्षा, मेरा नाम है रोयल और आज हम पढ़ने वाले हैं मद्ध प्रदेश की राजववस्था आज की इस वीडियो में हम मद्ध प्रदेश की राजववस्था को कम्प्लीट करेंगे नेक्स्ट सेसन में हम राजववस्था से सम्मन्दित MCQs देखेंगे स्टार्ट करते हैं, आज हमें देखना है मद्ध प्रदेश में खुली जेल का कॉंसेप्ट सर्वप्रतम 1973 में चम्मल गाटी के भीड़ों में रहने वाले ऐसे डखेतों जिन्होंने आत्वन समरपन किया था उनके लिए यह खुली जेल का कॉंसेप्ट सुरू किया गया था इसे 1973 में नव जीवन सिबर के नाम से मौंगा वली असोक नगर में सुरू किया गया था ए बात आपको याद रखनी है खुली जेल, आई हम समझते हैं खुली जेल होती क्या है तो खुली जेल की कॉंसेप्ट में था कि जो कैदी होगा वह जेल में जो अपराद करेगा तो जेल में जाएगा और जेल में जाने के बाद वह कैदी अपने परिवार को भी साथ में रख सकता है यहां मैं आपको एक बात बता दूँ जो कैदी है उसके परिवार को कैदी के साथ जिल में रहना होता था लेकिन जो अजोगनगर मुंगावली में खुली जिल खुली थी इसमें इसकी विप्रीत होता था कैदी को परिवार के साथ उसके घर सिफ्ट कर दिया जाता था और पुलिस वहाँ पर लगा दी जाती थी तो इसे हम पूर्ण तह खुली जिल अभी तो नहीं कह सकते हैं इस जो नवजीवन सिवर है इसको पूर्ण की खुली जिल अभी नहीं माना जा सकता 1980 में एस जिल बंद हो जाती है अब इसी क्रम में बंदिल खंड के डखेतों के लिए नवजीवन खुली जिल की इस्थापना लखीमपुर में की गई थी लेकिन ये भी जो खुली जिल के मापदन को पूरा नहीं कर दी थी इसलिए इसको भी हम पूर्ण खुली जिल नहीं कह सकते हैं यहाँ याद रखना है बंदिल खंड के डखेतों के लिए लखीमपुर में नेक्स हम देखेंगे कि जो हमने दोनों एक असोक नगर मंगाबली और दूसरी लखीमपुर ये दोनों ही पूर्ण खुली जिल इसलिए नहीं मानी क्योंकि इसमें कैदियों को परिवार में जाने के लिए पैरोल पर छोड़ा जाता था जबकि जो खुली जिल का कॉंसेप्ट है वह है कैदि को परिवार के साथ जिल में ही रहना पड़ता था अगर हम बास्त्रक रूप से खुली जिल की बात करें तो पूर्णत है खुली जिल तो वह होसंगावाद से माने जाती है जिसकी स्थापना 2010 और 2011 में हुई थी इस खुली जिल को नपजीवन आश्रम का नाम दिया गया नेक्स ठम देखेंगे बरतमान में खुली जिलों की संख्या पहले पांच थी लेकन 2020 में एक और बढ़ गई भोपाल अब 6 हो गई है हम देख लेते हैं कौन-कौन से हैं पहली है होसंगावाद 2010 और 2011 में दूसरी जवलपुर 2018 में तीसरी सागर 2018 इंदौर 2018 में सतना 2018 और हाल ही में भोपाल में 2019-20 में खुली जिल की स्थापना की गई यहाँ खुली जिल के कौनसेप्ट को समझाया गया है कि खुली जिल के कैदी को अपने परिवार के साथ रहने मिलता है और वह आर्थक कतीविदियों के लिए गर से बाहर जाने का अधिकार भी रखता है विश्व की अगर हम बात करें तो विश्व में सर्व पर्थम स्विट्जा लेंड के विड्जविल में खुली जिल इस्थापित की गई अब विश्व के बाद अगर हम अपने भारत पर आते हैं तो भारत में 1905 में जब बंगाल विभाजन हुआ था उस समय अंग्रेजी सासनकाल के दोरान मुंबई में खुली जिल इस्थापित हुई थी लेकन अब 1910 में उसे बंग कर दिया गया था यहां हमें एक बात को नोट करना है कि मद्ध प्रदेश में बरतमान में दो महिला जिल हुशंगाबाद और जबलपुर में इस्थापित की गई हैं अब पुलिश प्रशाशन से संबंदित हम कुछ योजना को समझते हैं जेल से संबंदित योजनाओं को भी हम देख लेते हैं तो पहली योजना है खुस्भू परियोजना अब खुस्भू परियोजना क्या है तो इसकी सुर्मात कैंद्री है जो कारागार या जिसे हम सेंटरल जेल कहते हैं उसमें कैदियों के सामाजिक पुनरबास और व्यक्तत्व सुधार के लिए यानि उनका समाज में फिर से इस्थान दिलाने के लिए उनके क्राइम को कम करने के लिए और उनकी परसनालिटी को डेवलप करने के लिए की गई थी इसके वैस था? खुस्बू परियोजना की स्थापना इसका जो उद्देश था वह सरल और सहज मनोबेग्यानिक तरीकों से आपराधिक मनोब्रती में शुधार करना था यहां आमने खुस्बू परियोजना देखी अब मद्दप्रदेश में पुलिस से सम्मंदित कुछ और हम परियोजनाओं की बात करते हैं तो सबसे पहले आती है परिवार परामर्श कैंदर हमारे मद्दप्रदेश में परिवार परामर्श कैंदर की संख्या 9 है और यह 1995 से स्थापना की गई थी इसकी इसका जो वो देश्य होता है वो परिवार एक कलह है और परिवार तूटने जैसी गतिविदियों को रोकने के लिए होता है परिवार में कई छोटी छोटी समश्याएं आती हैं लेकिन कुछ समश्याएं इतनी बड़ी हो जाती हैं कि वो परिवार को तोड़ने की नौवत आ जाती है तो इसके लिए पुलिस द्वारा परिवार परामर्श केंदर खुला गया है और ये 1995 से अभी भी कारवरत है दूसरी है नगर सुरक्षा समीती इसकी स्थापना 1999 में होती है जो इसमें जो नागरिक होते है वो इस्थानिये गड़मान नागरिक सामिल होते है इसका उदेश है सांती विवस्था वनाई रखना और आपराधिक गतिविदियों पर नियंत्रन रखना इसके बाद हम देखते हैं ग्राम सुरक्षा समीती इसकी स्थापना 1999 में होती है और हमारे मद्धप्रदेश में 3525 ग्राम सुरक्षा समीती अभी वर्तमान में कार रहते है इसका उदेश होता है कि जो विविन पर्व तेवहार होते हैं और अन्न जो आउशर आते हैं तेव कोई भी कारिकरम तो उन पर शांती विवस्था बनाए रखने में सहीयोग करना नेक्स्ट हम देखेंगे बाल मित्र योजना इसकी सुरुवात 1997 से होती है बाल मित्र योजना का उदेश्य बालकों को पुलिश प्रशाशन और पुलिश करतव्यों से अवगत कराना होता है इसमें जो बालक होते हैं किशुर वश्था उनको पुलिस के कारियों से अवगत कराया जाता है पुलिस की जिम्मेदारियों को उन्हें समझाया जाता है और जो उनके अंदर पुलिस के प्रती जो भै ब्याप्त है उसको भी समाप्त किया जाता है Next हम देखेंगे Communating Polishing Program Communating Polishing Program इसकी सुरुआत इन दौर के रोस्तम का वगीचा छेतरशे होती है आई हम देखते हैं इसका उदेश क्या है तो जो पुलिश होती है वह परिवारों से सीधे संपर्क करके उनकी सिकायतों का समाधान करने और उनकी सुरक्षा के दायत को पूरा करती है इसके अंतरगत Communating Polishing Program के अंतरगत नेक्शन देखेंगे प्रदेश में नार्कोटिक्स के बारे में जो हमारे मद्द प्रदेश में नार्कोटिक्स से सम्मंधित जो फैक्ट हैं उनको भी हम यहां देख लेते हैं तो जो नार्कोटिक्स कार्याला हैं वह हमारे मद्द प्रदेश में नीमच, मंदसौर और इंदौर में कारे कर रहे हैं मद्ध्रदेश में साइवर अपराधों से सम्मंधित साइवर सेल भोपाल में कारे रहत है इस बात को हमें याद रखना है नेक्स हम देखेंगे मद्ध्रदेश के भोपाल में केंद्रियक अपराद अनवेशन ब्यूरो का छेत्रिय कार्यालाई 1960-1960 से ही कार्यात है इस बात को हमें याद रखना है अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रदेश की कुछ हम पुलिस प्रिसिक्षन अकादमियों के बारे में बात करते हैं जहां पर पुलिस को ट्रेनिंग दी जा करती है जो नरोना अकादमी है वह जो इस्टेट पी एसी में जो सेलेक्टेड होते हैं उनकी ट्रेनिंग की विवस्ता करती है अब हम देखेंगे सबसे पहले जवाहल लाल नहरू पुलिस प्रिसिक्षन अकादमी यह सागर जिले में इस्तित है आईए हम इसके बारे में द स्थापित किया गया था फिर इसके बाद 1936 में इसे पुलिष महाविद्याले का दर्जा दिया गया हम बात कर रहे हैं जवाहल लाल नहरू पुलिष अकादमी की इसके बाद 1986 में इसे अकादमी के रूप में स्थापित किया गया यहां पर जो सब इंस्पेक्टर होते हैं जो state PSE में selected होते हैं उनको prescription दिया जाता है इसके बाद हम देखेंगे रुस्तम पुलिस प्रिशिक्षां केंद्र बार बार रुस्तम नाम आ रहा है तो जो रुस्तम थे जब मद्धप्रदेश का जब गठन नहीं हुआ था उसके पहले वो मद्धभारत का हिश्या था तो उस पूरे मद्धभारत के पुलिस के जो पुर्मक थे वो थी रुस्तम तो उन्हीं की नाम पर रुस्तम पुलिस प्रिशिक्षां केंद्र की स्थापना होती है 1980 में और 1988 में इसे महाविध्याले का दरज़ा दिया गया 2003 में रुस्तम जी की इस मिर्ती में इस संस्था का नाम रखा गया था रुस्तम पुलिस प्रिशिक्षां केंद्र नेक्शम देखेंगे कि जो रुस्तम का पूरा नाम पहले तो के एफ रुस्तम है के एफ रुस्तम शशेष्ट्र प्रिसिक्षन महाविध्याले में प्लाटून कमांडर, SI और राज़ पलिस सेवा में चैनित लोगों को ट्रेनिंग दी जाती है इसके बाद हम देखते हैं मध्य प्रदेश राज़ प्रिसिक्षन अकादमी तो इसकी स्थापना होती है जून 2013 में और इसकी स्थापना भोपाल के भौरी नामकिस्थान पर होती है यहाँ पर प्लिस प्रिसिक्षन से सम्मंदित जो कमिया होती हैं उनको दूर किया जाता है यहाँ पर स्थेट PSC, SI, प्लाटून कमांडर सभी की ट्रेनिंग होती है जो अलग-अलग अकेडमियों से सीख कर आए हैं और उनमें कुछ कमिया हैं उन सभी की ट्रेनिंग यहाँ पर की जाती है तो यहाँ तक हमने पढ़ा मद्यप्रदेश की राजववस्था के बारे में आज हमने मद्यप्रदेश की राजववस्था को कम्पलीट किया नेक्स्ट वीडियो में हम मद्यप्रदेश की राजववस्था से सम्मंदित कुछ प्रश्न करेंगे previous year paper में आये हुए questions को solve करेंगे और हम next topic को start करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद पढ़ती रहिए हमारे साथ यकजाम सिक्षा के साथ